आपके अपने चैनल jogi sir ki pathshala को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि नई वीडियो आते ही आपको नोटिफिकेशन मिल जाए।
ट्वेल्थ क्लास के मैथ सब्जेक्ट के चैप्टर नंबर तीन matrices की एक्सरसाइज तीन पॉइंट एक के क्वेश्चन नंबर छः को सॉल्व कर रहे हैं। बड़ा ही आसान है। क्या कहता है, find the value of x y and z। यहाँ पे एक्स वाई जेड दिए हुए हैं फ्रॉम the following equation. एक इक्वेशन ये दी हुई है, एक इक्वेशन ये दी हुई है, एक इक्वेशन ये दी हुई है। इनसे हमने वैल्यू निकालनी है। चलिए फर्स्ट पार्ट को करते हैं स्टार्ट। फर्स्ट पार्ट में देखिए यहाँ पे हमारे पास एक मैट्रिक्स ये है, एक मैट्रिक्स ये है और ये दोनों इक्वल है। इक्वल कब होती हैं? When their corresponding elements are equal. जब उनके कोरस्पॉन्डिंग एंगल इक्वल होंगे तभी हमारे पास ये मैट्रिक्स क्या होंगी, इक्वल होंगी। As matrices are equal, so comparing corresponding elements, ठीक है, इनके हम एलिमेंट्स को कंपेयर कर रहे हैं। यहां से कंपेयर करेंगे तो four is equal to y, y की वैल्यू आ गई, three is equal to z, x is equal to one. So solution क्या हो गया, x is equal to one, y is equal to four and z is equal to three. Simple, ठीक है। सेकंड में क्या है, यहां पे भी हम सेम यही लिखेंगे, as matrices are equal comparing corresponding elements, x plus y, x plus y is equal to six, यहां से two is equal to two है, five plus five plus z is equal to five, ये कर दिया। Next x y is equal to eight, हमारे पास इक्वेशन थ्री इक्वेशन बन गई, ठीक है। यहां से ही हमने x, y और z की वैल्यू निकालनी है। अगर मैं सेकंड इक्वेशन से बात करूं तो from two from two five plus z is equal to five, ये फाइव उधर जाके माइनस हो जाएगा, माइनस करेंगे तो जीरो बचेगा। कई बार बच्चे इसमें भी गड़बड़ कर देते हैं कि वन बना देते हैं, ये z उधर जाके five minus five that is zero, z की वैल्यू आ गई हमारे पास सिंपल। बट यहाँ से हमने x और y की वैल्यू निकालनी है। अब देखें x plus y is equal to six है, from one x plus y is equal to six, this imply y is equal to, मैं इधर ले आता हूँ सिक्स माइनस क्या हो जाएगा, x हो जाएगा, y की वैल्यू सिक्स माइनस एक्स हो गई। Putting in three, putting in three, तो हमारे पास क्या बन जाएगा, x into six minus x is equal to क्या हो गया, एट हो गया। मल्टीप्लाई करेंगे सिक्स एक्स माइनस का x square is equal to eight, यहाँ से इनको इधर लेके जाएंगे क्वाड्रेटिक इक्वेशन क्या बनेगा, एक्स स्क्वायर माइनस का सिक्स एक्स प्लस एट। अब आप क्या करेंगे, इसके फैक्टर्स बनाएंगे, ठीक है, और फैक्टर्स जब आप बनाएंगे ये बनेंगे एक्स स्क्वायर माइनस का four x minus two x plus eight is equal to zero, और यहाँ से बनेगा x minus four and x minus two is equal to zero, middle term split से। तो यहाँ पे x की वैल्यू कितनी बन गई, फोर बन गई या फिर टू बन गई, तो फोर भी आ सकता है और टू भी आ सकता है। अब हमें यहाँ से y की वैल्यू निकालनी है। When x is equal to four, first case में, फर्स्ट में x is equal to four है तो y कितना बनेगा, इधर जाके y क्या बनेगा, six minus four that means two. और सेकंड केस में हमारे पास अगर x हमारे पास टू है तो y की वैल्यू हमारे पास कितनी बनेगी, सिक्स माइनस टू कितना बन गया, फोर बन गया। तो x y z दो वैल्यूज लिए हुए हैं। पहले में हमारे पास क्या होगा, x की वैल्यू फोर, y की वैल्यू टू एंड z की वैल्यू हमारे पास कितनी आ रही थी, z is equal to zero. दूसरे केस में हमारे पास x की वैल्यू टू है, y की वैल्यू फोर है एंड z की वैल्यू, z की वैल्यू तो दोनों में क्या रहेगी, जीरो रहेगी। ठीक है, ये था हमारा सेकेंड पार्ट। थर्ड पार्ट में देखिए क्या करते हैं, matrices are equal, matrices are equal, so comparing corresponding elements, elements को हम कंपेयर कर रहे हैं तो क्या बन जाएगा, x plus y plus z is equal to क्या हो गया, नाइन। ये इक्वेशन नंबर मैंने वन ले ली। दूसरी क्या है, x plus z ये हो गया फाइव, सेकंड इक्वेशन। थर्ड है y plus z that is seven, ये थर्ड इक्वेशन है। ध्यान दें, अगर यहाँ पे हमारे पास x plus y plus z है, इसमें से हम x और z को घटा दें, ये x y z, x plus y plus z की वैल्यू है नाइन, इसमें से x और z को घटाएंगे क्या बचेगा, y बच जाएगा। तो मैं क्या लिखूं कि one minus two, first equation में से सेकंड घटा दें तो हमारे पास क्या बचेगा, y, और nine minus five that is y की वैल्यू कितनी हो गई, फोर हो गई। अगर हम फर्स्ट में से फर्स्ट में से थर्ड घटा दें, इसमें से वाई जेड घटा दें तो मेरा क्या बचेगा, x, x की value nine minus seven that is two हो गया। अब y का मान फोर, x का मान two, so वन में पुट करेंगे हम टू प्लस का फोर प्लस का z is equal to कितना है हमारा नाइन है, z two plus six four two plus four six, उधर जाके घटाओगे तो z की वैल्यू कितनी हो जाएगी थ्री। या यहाँ पे भी हम x की वैल्यू टू पुट करते हैं यहाँ से माइनस, या फिर यहाँ पे y की वैल्यू पुट कर दीजिए फोर, तब भी हमारे पास z की वैल्यू कितनी आ गई हमारे पास थ्री हो गई। ठीक है, सिंपल हो गया। तो x हमारे पास हो गया टू, y हमारे पास हो गया four and z is equal to कितना हो गया थ्री। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स, बहुत ही आसान था। चलिए इस वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में अगले क्वेश्चन के साथ फिर मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।